Hello guys, welcome to Medha IAS Haldwani YouTube channel. So guys, आज हम लोग बात करने वाले हैं उत्तराखंड के इतिहास की। तो उत्तराखंड के इतिहास में जो आज बात करेंगे हम परमार वंश या पवार वंश की बात करेंगे, परमार या पवार डायनेसिटी की बात करेंगे। और ये पहला लेक्चर है हमारा उत्तराखंड के इतिहास का। अभी पीछे जो भी शुरुआत से है उसको भी हम कवर करने वाले हैं, लेकिन धीरे धीरे उसे कवर करेंगे। तो गाइज़, अगर आप संस्थान का स्टडी मटेरियल नोट्स परचेज करना चाहते हैं तो आप संस्थान से संपर्क कर सकते हैं, या ऑनलाइन बैच से जुड़ना चाहते हैं तो ऑनलाइन बैच के लिए भी आप संस्थान से संपर्क करके जुड़ सकते हैं। इसके अलावा गाइज़, अभी यूट्यूब चैनल Medha IAS Haldwani पे हम लोग जो है लाइव जो है क्लासेस स्टार्ट कर रहे हैं, यूके ट्रिपल एस सी, वीडियो, पटवारी, एसआई, ठीक है, उत्तराखंड पुलिस। तो आप इसके लिए आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। जल्दी ही जो है इसके अपडेट आपको दी जाएगी। और ये बैच जो है लगभग जुलाई से स्टार्ट हम लोग कर रहे हैं, विशेषकर पटवारी और उत्तराखंड पुलिस और यूके ट्रिपल एस सी से संबंधित जो भी एग्ज़ाम होंगे कंप्लीट टॉपिक वाइज वहाँ पर आपको कवर कराया जाएगा, ठीक है। और गाइज आज स्टार्ट करेंगे परमार वंश। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो ज़रूर आप जो है इसे शेयर कीजिए और कमेंट के माध्यम से आप अपनी प्रतिक्रियाएँ हमें दे सकते हैं। जिस भी टॉपिक पर, जिस भी सब्जेक्ट पर आपको लेक्चर चाहिए, आप जो है हमसे कमेंट सेक्शन के माध्यम से ये बात पहुंचा सकते हैं। और Medha IAS Haldwani YouTube channel के प्लेलिस्ट में जाकर आप वहां पर कंप्लीट सब्जेक्टों के लेक्चर भी देख सकते हैं। अगर आप स्टडी मटेरियल नोट्स लेना चाहते हैं तो किस टाइप के नोट्स वहां पर हैं आप उनसे रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए गाइस, बात करेंगे परमार वंश या पवार वंश की, ठीक है। तो गाइज अगर बात करें ना ये पवार वंश है परमार वंश, तो इसमें टोटल जो होते हैं सिक्सटी राजा होते हैं, साठ राजा होते हैं, ठीक है ना। और ये जो है गाइज एक हज़ार इकसठ वर्ष तक जो है ये शासन करते हैं। टोटल साठ राजा होते हैं और एक हज़ार एक इकसठ वर्ष वन जीरो सिक्स वन तक जो है ये वर्ष तक ये शासन करते हैं। चलिए आप पहले बेसिक सी बात है, कोई भी चीज़ होती है उसका इतिहास जानना बहुत ज़रूरी होता है। सबसे पहले उसी का इतिहास हम लोग कवर कर भी रहे हैं। तो गाइस काल और समय की बात करें परमार वंश की, तो यहाँ पर दो मत है इतिहासकारों को, एक छः सौ अट्ठासी ईस्वी को लेके और एक आठ सौ अट्ठासी ईस्वी को लेके है, ठीक है। तो ये हरिकृष्ण रतुड़ी हैं, इन्होंने तो छः सौ अट्ठासी बोला, समर्थक हैं इन्हीं के श्री बैकेट, बालकृष्ण शांति भट्ट, कवि देवराज कृत गढ़वाल राजा वंशावली और डॉक्टर पातीराम, इन्होंने कहा छः सौ अट्ठासी ईस्वी से जो है परमार वंश स्टार्ट हुआ करके। वहीं हरिकृष्ण रतूड़ी ने अलग अलग मत दिए हैं और भक्ति दर्शन इन्होंने आठ सौ अट्ठासी ईस्वी को इसका टाइम पीरियड माना है, ठीक है। चलिए ये तो थी टाइम पीरियड को लेके बात है। अब है संस्थापक को लेके अपवाद, ठीक है। अजय पाल, पवार वंश का संस्थापक था, ये बताया है शिव प्रसाद डबराल ने। डॉक्टर शिव प्रसाद डबराल जिन्हें चारण के नाम से जानते हैं घुमक्कड़ी स्वभाव होने के कारण, तो उन्होंने कहा कि पवार वंश का संस्थापक अजय पाल था। हालांकि जब हम पूरा इतिहास पढ़ते हैं तब समझ में आता है कि अजय पाल जो है सैंतीसवें नंबर का शासक होता है, ठीक है ना। गढ़वाल शब्द का जन्मदाता भी इसे बोला जाता है और ये है अजय पाल जो कि सैंतीसवें नंबर के शासक होते हैं, ठीक है। अगली बात करते हैं कनकपाल की। जो कनकपाल है ना, इसके जो समर्थक हैं कनकपाल के श्री बैकेट हैं, कैप्टन हॉर्डविक, एटकिंसन, हरिकृष्ण रतूड़ी और डॉक्टर पातीराम। इन्होंने कहा कि जो पवार वंश का संस्थापक है वो कनकपाल है, ठीक है। अगर अब बात करते हैं स्रोत की, ये जानकारियाँ हमें कहाँ कहाँ से मिलती हैं, तो गाइज ये जानकारियाँ मिलती हैं हमें भवनदेव या भवनपाल, मौलाराम, ललित शाह के राज्य कवि और सोनपाल या स्वर्णपाल जो कि स्वयं शासक होते हैं, पवार वंश के चौबीसवें शासक होंगे। आगे इनके बारे में भी हम पूरी डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए, जो संस्थापक है कनकपाल है, प्लस जो वंशावलियाँ हैं उससे भी जो है कनकपाल संस्थापक था ऐसा बताया, और क्या आधार इन लोगों ने रखा हुआ है थोड़ा सा इसको भी समझते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हार्डविक की, इतिहासकार है। इन्होंने वंशावली 1796 को बेस बना के इन्होंने बता दिया कि कनकपाल ही पवार वंश का संस्थापक था। तो श्री बैकट ने जो है एक वंशावली जो है सभासार नामक ग्रंथ से इनकी मिलती है, इन्होंने प्रस्तुत की है, जो कि सभासार नामक ग्रंथ है, ये सुदर्शन शाह द्वारा कृत है 1828 ईस्वी में। इसी को प्रमाणित माना भी गया है और इसी बेस पे पवार वंश का जो है टाइम पीरियड और जो वंशावली है राजाओं की उसको माना गया है, ठीक है। श्री विलियम, इन्होंने भी सेम यही हार्डविक वाली बात कही है वंशावलियों की। आगे हैं एटकिंसन, ठीक है ना। इन्होंने जो है एक सूची तैयार की, ये सूची अल्मोड़ा के किसी पंडित से, जो पंडित ने कलेक्शन किया हुआ था उससे जो है इन्होंने इसको लिया और इसी को बताया। डॉक्टर पातीराम ने बताया कि जो ये कनकपाल है ये मालवा से आया है और ये जो है चंदवंशी था, ठीक है। और बाद में जो है गढ़वाल शासक सोनपाल का कोई जो है ये उत्तराधिकार बना। सोनपाल ने बाद में जो है अपनी पुत्री का विवाह इससे करा दिया। इस तरीके से जो है कनकपाल पवार वंश का संस्थापक था, ये बात बोली गई है, ठीक है। आगे बात करते हैं मालवा के परमार वंशी राजाओं की, क्योंकि परमार वंश से हम इसको रिलेट कर रहे हैं। जो परमार है ना, ये राष्ट्रकूट या गुज्जर प्रतिहारों के सामंत थे। भारतीय इतिहास में भी हम इसको पढ़ेंगे। जो सीयक द्वितीय श्री हर्ष इनका नाम है, 945 से 972 का टाइम पीरियड माना गया है, ठीक है। तो परमार वंश को राष्ट्रकूटों की अधीनता से ये सीयक द्वितीय या श्री हर्ष ने मुक्त किया। आगे जो है श्री हर्ष के दो पुत्र थे, एक का नाम है मुंज, जो कि दत्तक पुत्र था। दूसरा था सिंधुराज, जो कि दत्तक पुत्र के यानी कि जो गोद लिया हुआ पुत्र है मुंज, उसको गोद लेने के बाद ये पैदा हुआ हो, ऐसा बताया जाता है। जो मुंज है, ये चाणक्य नरेश तैलप द्वितीय को लगभग छः बार पराजित किया, लेकिन सातवीं बार में तैलप द्वितीय ने इसे पराजित किया। ठीक है, ऐसा ही कुछ इधर कुमाऊं में कीर्तिचंद के समय में होगा। ठीक है, उसे हम कीर्तिचंद मानसा के समय में जो भी होगा उसे आगे पढ़ेंगे। तो जो गुज्जर प्रदेश है, इसमें मेवाड़, गुजरात और महाराष्ट्र को शामिल किया जाता था। ठीक है, चलिए जी, उधर तो हमने बात कर ली थी कि ये कनकपाल को लेके, तो फिर से थोड़ा सा और अच्छे से डिटेल में और इतिहासकारों के मत देखते हैं। हरे कृष्ण रतूड़ी ने क्या कहा, जो कनकपाल है ये धारा नगरी गुजरात से आया है जी, ठीक है ना। ये जो है उस समय भानु प्रताप शासक थे यहाँ के, उनकी पुत्री ने जो है अपनी पुत्री का विवाह उन्होंने इससे करा दिया और बदले में दहेज में जो है चांदपुर गढ़ी दे दिया और चांदपुर गढ़ी को राजधानी बनाया इसने और यहीं पर परमार वंश की स्थापना की या पवार वंश की स्थापना की, ये बताया हरे कृष्ण रतूड़ी ने। गढ़वाल का इतिहास इनकी किताब भी है, ठीक है, कभी कभार किताब से भी आ जाता है। आगे है एटकिंसन, ठीक है। एटकिंसन ने बताया कि धारा नगरी का पवार वंश का युवक पर्वतीय क्षेत्र के पवित्र स्थानों में भ्रमण पर था, यानी कि दौरे पर था। तो सोनपाल जो है इससे बड़ा थोड़ा इन्फ्लुएंस हुआ, प्रभावित हुआ, तो अपनी पुत्री का विवाह इससे करा दिया और चांदपुर गढ़ी दहेज में दे दिया। और इस तरीके से इसने पवार वंश की स्थापना की और वोल्टन ने भी जो है इस बात का समर्थन किया है, ठीक। अगली बात करते हैं डॉक्टर भक्त दर्शन की। तो भक्त दर्शन ने बताया कि ये धारा नगरी से आया था, गुजरात में पड़ता है और गढ़वाल नरेश परमार वंश के ही थे, ये भी बताया। राजपूतों की उत्पत्ति आबू में अग्निकांड से हुआ था, उनमें से एक जाति परमार थी और यह चंद्रपुरी नामक नगर बसा हुआ था यहीं पर, और जो कि परमारों का राजस्थान में एक प्रचलित स्थल था, तो इसलिए इन्होंने रिलेट किया हुआ है। अच्छा, जो माउंट आबू है गढ़वाल में जो है पवार वंश में जो समानताएं देखने को मिलती हैं, उत्तरकाशी में के गोमुख और आबू के गोमुख की बनावट जो है ना सेम है। जैसे स्वात घाटी पाकिस्तान से इतिहास में हम पढ़ेंगे ऐसे ही यहाँ पर है। आगे है मंदाकिनी, ये गंगा की सहायक नदी पवित्र और मंदाकिनी कुंड पवित्र माना गया उधर, इधर ये है तो उधर है। कोटेश्वर टिहरी गढ़वाल, एक कोटेश्वर आबू पर्वत में भी है, तो इसलिए जो है ये बातें थोड़ा सा सत्य साबित होती हैं।
आगे बात करते हैं मूल निवास स्थान की, तो गुज्जर प्रदेश के राजपूत थे। गढ़वाल में भानु प्रताप ने जो है अपनी पुत्री का विवाह कनकपाल से कराया। ये कनकपाल से 22 वर्ष का था तब धारा नगरी गुजरात से आया था और दहेज में जो है चांदपुर गढ़ी चमोली को दिया, जिसे इसने छः सौ अट्ठासी ईस्वी में राजधानी बनाया, ये बात कही गई है। ठीक है, थोड़ा सा अब और आगे देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। जो प्रथम राजा से लेके छत्तीस तक को गणपति राजा कहते थे, ठीक है, एक गण का राजा जो है वो गणपति कहलाता था। आगे सैंतीसवां शासक अजयपाल आएगा, ठीक है, ये बावन गणों को विजित करेगा, इस तरीके से गणपाल कहलाएगा, अर्थात गणों को जीतने वाला। 1515 में ये गढ़वाल क्षेत्र को पूरा जीतेगा और गढ़वाल शब्द का जन्मदाता भी इसे बोला जाता है, तो याद रखना। लेकिन शिव प्रसाद डबराल के अनुसार जो गढ़वाल शब्द का जन्मदाता है मौला राम को बताया गया है। मौला राम 1815 ईस्वी में आता है। तो ये बातें हैं शिव प्रसाद डबराल ने ये बताया है, ठीक है। अच्छा चलिए थोड़ा सा आगे अगले शासक की बात करते हैं। अगले शासक आएंगे सोनपाल या स्वर्णपाल, ठीक है, सोनपाल या स्वर्णपाल, इनका टाइम पीरियड है 1243 से लेके 1250 ईस्वी तक माना है, ठीक है। सोनपाल चौबीसवें शासक हैं। कौन से शासक हैं? सोनपाल जो हैं चौबीसवें शासक हैं पवार वंश के, ठीक है गाइस, चौबीसवें शासक हैं। और सोनपाल ने जो है भिलंग घाटी में हमला किया। ये भिलंग घाटी में जो है ना यहाँ पर खस जो है राज कर रही थी, ठीक है। इन्होंने खस को यहाँ से भगाया और भिलंग घाटी को भी अपनी राजधानी बनाया, ठीक है। और चौबीसवें शासक हैं तो पवार वंश का वह शासक जिसने दो राजधानियाँ बनाई तो सोनपाल होगा। आगे भी अभी पूरी डिटेल में और अच्छे से हम पहले शासक से लेकर कहानी पढ़ने वाले हैं। तो सोनपाल की दो राजधानियाँ हो गई हैं, एक तो ऑलरेडी चांदपुर गढ़ी है, दूसरा भिलंग घाटी या सोनी भिलंग इसको बोला गया है, ठीक है। अगले शासक आनंदपाल आएंगे, हालांकि ये पहले हमने पढ़ना था आनंदपाल को। ग्यारह सौ इक्यानवे से बारह सौ दस ईस्वी अशोक चंद ने जो है इसी के समय में चांदपुर गढ़ी पर आक्रमण किया था और आनंदपाल जो है यहाँ से भाग के मलवाकोट में चला गया और वहीं पर राजधानी इसने बनाई जब तक ये वापस नहीं जाता है, ठीक है। आगे जब का, कांतिपाल या कादिलपाल, ये चौबीसवें नंबर के बाद अगला, स्वर्णपाल के बाद अगला शासक आएगा, ठीक है। ये होता है पच्चीसवें नंबर का शासक, ठीक है। नागपुर को राजधानी इसने बनाया, ठीक है। और नागपुर के पास जो है इसने कंडारा कंडारागढ़ को जो है बसाया था या कंडारागढ़ की जो है इसने स्थापना की थी, ठीक है। अच्छा गाइज, इससे पहले थोड़ा सा हम जान लेते हैं गाइज, जो आठ सौ अट्ठासी ईस्वी से लेके आठ सौ अट्ठासी ईस्वी से लेके छः सौ अट्ठासी ईस्वी से लेके जो भी टाइम पीरियड अगर माने चौदह सौ नब्बे तक जो है यहाँ पर पूरा अराजकता का काल रहता है, ठीक है ना। अराजकता का काल बोल सकते हैं कनकपाल से लेके अजयपाल तक, ठीक है। पूरा अराजकता का काल रहेगा कनकपाल से लेके अजयपाल तक या बहु अराजकता का काल इसे बोल सकते हैं। आगे जो है 1490 से 1814 ईस्वी तक ये श्रीनगर काल इसे बोला जाता है और आगे 1815 से उन्नीस सौ उनचास तक इसे टिहरी रियासत में हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये गाइस कुछ बातें हैं। अच्छा, जो एक चीज़ और उधर ऊपर हमने पढ़ी थी ना, मैं आपको बता दूं गाइस, जो ऊपर हमने पढ़ी थी कि जो आ, ये धर्मपाल कहीं पर नालंदा अभिलेख के अनुसार पाल शासक धर्मपाल ने गढ़वाल पर आक्रमण किया था करके ऐसा बताया गया है, लेकिन कोई वो ज़्यादा ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है नहीं एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है ना। तो गाइज़ ये बातें याद रखना। अच्छा, थोड़ा सा फिर से बैक आ जाते हैं, कनकपाल की बात फिर से कर लेते हैं हम। जो कनकपाल है ना गाइज, ये पॉइंट आप मेंशन कर सकते हैं, ये लगभग जो है ना ग्यारह वर्षों तक शासन किया था। कनकपाल जो है ना लगभग ग्यारह वर्षों तक शासन किया था और इसे गढ़वाल का आदि पुरुष भी कहीं कहीं पर बताया गया है, ठीक है। और गढ़वाल का आदि पुरुष के अलावा जो है, अच्छा, इसमें जो दूसरे शासक होंगे, दूसरे नंबर का शासक होता है गाइज, वो होता है पवार वंश में दूसरे नंबर का शासक श्यामपाल होता है, ठीक है ना। आप मेंशन कर सकते हैं नोटबुक में, दूसरे नंबर का शासक जो होगा श्यामपाल होगा, ठीक। और ये लगभग 26 वर्षों तक शासन करेंगे। आगे जो है तीसरे नंबर के शासक जो है पद्मोपाल होते हैं, मेंशन करते हुए चलिएगा, पद्मोपाल जो है तीसरे नंबर के शासक होंगे गाइस, ठीक है। पद्मोपाल तीसरे नंबर के शासक होंगे, ठीक। और बाकी जो है गाइज, जो ये अजयपाल है ये लगभग इकतीस वर्षों तक शासन करेगा, ठीक है। और आगे जो है थोड़ा सा इकतीस वर्षों तक तो ये शासन करेगा। इसके अलावा जो गढ़ों की बात करते हैं हम बावन गढ़, तो बावन गढ़ में पहला गढ़ जो है गाइज ये माना जाता है नागपुर गढ़ को। ये जौनपुर परगना क्षेत्र चमोली में है। इसका अन्य नाम जो था नागनाथ था, ठीक है। नागनाथ जो है इसका अन्य नाम था, इसको भी आप मेंशन कर लीजिएगा। इसके अलावा जो अंतिम गणपति था यहाँ का, जो गणपति था वो था भजन सिंह। और जो बावनवा गढ़ है गाइज, बावनवा गढ़ जो है लोधनगढ़ को माना गया है, ठीक है ना। बावन गढ़ थे टोटल, तो बावनवा गढ़ लोधनगढ़ को माना गया है। ऐसी दूसरे गढ़ की बात करूँ तो कोलीगढ़ को माना गया है और थर्ड गढ़ जो है खानगढ़, ठीक है। तो गाइज ये सारे पॉइंट हैं, थोड़ा सा इनको हमें देखना पड़ेगा। आगे फिर से हम इम्पोर्टेंट चीज़ों को कवर करेंगे क्योंकि लेक्चर जो है हमारा हो जा रहा है लंबा, तो इसीलिए जो है लखन देव, लसण देव या लखन देव से जो कि अट्ठाईसवें नंबर के शासक होंगे, यहाँ से कहानी हम पार्ट टू में कवर कर लेंगे। अगर गाइज लेक्चर अच्छा लगता है आपको और कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करके जानकारी को ले सकते हैं। वीडियो अच्छी लगती है तो गाइज वीडियो को शेयर ज़रूर करें और।